Hello friends, welcome to Sarthi little garden. और कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों, ये देखिए मेरे घर से इस तरीके से कुछ व्यू दिख रहा है, तो कितना खूबसूरत लग रहा है हमारा उत्तराखंड, हमारा गढ़वाल, हमारा श्रीनगर गढ़वाल। सो फ्रेंड्स, आज देखिए गार्डन में कुछ इस तरीके से फूल खिल ही रहे हैं। तो डेज़ी फ्लावर्स भी खिलना शुरू हो गए हैं दोस्तों। ये देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं, वाइट से, पिंक से, रेड से, सभी एक साथ रखे हुए हैं मैंने कुछ इस तरीके से। तो बहुत अच्छा लग रहा है इन्हें देखना, इन्हें सुबह शाम पानी देना, इनके साथ रहना। तो दोस्तों, आज का मेरा वीडियो बनाने का मेन मकसद है लाक्सपर के जो फ्लावर्स थे, इनका फ़ोटो मैं आपको दिखा रही हूँ, आप इसे भी देखिए। तो अभी सूखने के बाद ये कुछ ऐसे हो गए हैं। तो ये इनकी फ़ोटो मैंने उस वक्त क्लिक करी थी। बहुत ही खूबसूरत पौधे थे ये, खूब बहुत ही खूबसूरत फूल इन पर आए थे। और इन्हें मैं अपने नेक्स्ट विंटर गार्डन के लिए भी बचा लेना चाहती हूँ। तो इनके शीड भी मैं, मैं बिल्कुल चाहूँगी कि इन्हें मैं कलेक्ट करके रखूँ। तो मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ कि किस तरीके से इसके शीड होते हैं और कैसे हम उन्हें रख सकते हैं। तो दोस्तों ये देखिए, ये बहुत ज़्यादा सूखने लग गया है और मुझे वक्त ही नहीं मिल पा रहा है इसके शीड कलेक्ट करने का। और बहुत छोटे-छोटे से इसके शीड हैं, काफ़ी सारे शीड सूखने के बाद खुद ही झड़ के गिर गए हैं यहाँ वहाँ, और इतने छोटे हैं कि उन्हें उठाया भी नहीं जा सकता। तो ये देखिए, ये इस तरीके से ये एक गोल सा पॉड है धनिया जैसा, और इसके अंदर ढेरों शीड भरे हैं काले काले रंग के। तो मैं इसे तोड़ के आपको दिखाऊंगी। तो ये देखिए दोस्तों, आप ध्यान ज़रूर रखिएगा, इसमें इतने छोटे-छोटे से शीड हैं, जैसे पिटूनिया के शीड होते हैं, जैसे पॉपी के शीड होते हैं, बहुत छोटे-छोटे से और ख़ुद ही झड़ झड़ के गिर गए हैं। तो ये देखिए, ये इस तरीके से ये देख, देखा आपने, ये देखिए कितने छोटे हैं ये, ये देखिए। तो इतना खूबसूरत ये पौधा है और इतना छोटे से बीज से ये पौधा बनता है, तो बड़े ही ये एक आश्चर्य की बात है। ये देखिए दोस्तों, इनकी खूबसूरती इनके जीन में है, इनके अंदर मौजूद है, इन बीजों के अंदर, और सालों साल ये गार्डन में बने रहें, इसके लिए आपको इसके शीड को रखना भी बहुत ज़रूरी है। तो देखिए कितने खूबसूरत ये थे, और बिल्कुल छोटे से पाँच इंच के पॉट में मैंने ये पौधा लगाया था। तो देखा आपने, ये देखिए, थोड़ा क्लियर दिखाना चाहूँगी, ये देखिए। तो दोस्तों इस तरह से ये पूरी फली तोड़ के भी आप इसके शीड सेव कर लीजिए, क्योंकि सूखने से पहले ही आप इन्हें पॉड बनते ही फली को तोड़ के रख लीजिए। और या फिर आप जैसे ये पौधा पूरा सूख गया है तो अभी मैं इसे चुन्नी के ऊपर झाड़ूंगी, तो जितने शीड बन गए होंगे वो सब झड़ जाएंगे नीचे। और उसके बाद भी मैं इसे फेंकूंगी नहीं, इसमें जो हरे हरे शीड अभी बने हुए हैं पॉड, उनको भी मैं सुखा के फिर से इसे कलेक्ट करूँगी। तो दोस्तों ये मेरा तरीका है इन शीड को कलेक्ट करने का।
और देखिए कितनी खूबसूरती इनमें है। ये इस तरीके से झड़ चुके हैं ये पॉट। तो आप ऐसा ना करें। होप करती हूँ गाइज़ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए और तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Take care, bye bye.